का स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको यहां पर BAL vs KHP के बीच में यहां पर पाकिस्तान नेशनल टी ट्वेंटी कप का आज का जो आपको मैच खेला जाता दिखेगा उसके बारे में मैं यहाँ पर बात करूँगा गाइस। एकदम डिटेल में आपको सारा कुछ मैं बताऊँगा, ठीक है। हर प्लेयर के बारे में आपको जानने को मिलेगा, हर प्लेयर का जानने को मिलेगा। साथ में मैं ग्रैंडिंग की आपको बहुत कमाल की टिप्स भी दूंगा, उसे अगर आप फॉलो करेंगे तो आप नो डाउट ग्रैंडिंग में बहुत अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा। साथ में गाइस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी कमाल की गाइस यहाँ पर प्लेटफॉर्म लेकर आया हूँ जहाँ पर गाइस फैंटेसी से आप ज़्यादा प्रॉफिट कर सकते हैं। मैं खुद अर्न कर रहा हूँ, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो उसके लिए भी आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले हम इस मैच के बारे में बात कर लेते हैं। पहले गाइस हम यहाँ पर पॉइंट्स टेबल पर आते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो BAL की टीम यानी कि बलूचिस्तान की टीम पाँचवें नंबर पर है, पाँच में से मात्र दो मैच जीती है। वहीं पर गाइस खैबर पख्तून की जो टीम है वो तीसरे नंबर पर है, यानी कि केपी की टीम चार में से वो तीन जीती है। तो यहाँ पर के केपी की टीम ज़्यादा मैचेस जीती है, लेकिन फिर भी गाइस मैं आपको बोलूँगा स्मॉल लीग में आप बैलेंस टीम ही करके चलें, जो दोनों टीम्स के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे हम उनको हम उनको ही लेकर टीम बनाएंगे। ग्रैंड लीग में थोड़ा सा फेवर आप केपी को कर सकते हैं। अब गाइस यहाँ पर पहले हम बलूचिस्तान टीम के लास्ट मैच का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो ये इनके लास्ट मैच का बैटिंग का परफॉर्मेंस देख सकते हैं। इनके लिए अब्दुल्ला शफीक ने ओपनिंग किया, चौवालीस रन किए। अब्दुल बांग्लाजाई बहुत अच्छा खेल रहे हैं, पचास रन इन्होंने किए। हारिस सोहल सोहेल ने सैंतालीस के नॉट आउट और सोलह किए यहाँ पर सोहेल अख्तर ने। इसके अलावा यहाँ पर किसी की बैटिंग आई नहीं गाइस। और इमामुल हक जो कि ओपनर हैं वो ओपन करने भी नहीं आए, पता नहीं क्यों नहीं आए। और वैसे भी बहुत ख़राब फॉर्म में इमाम, प्लेयर बहुत कमाल के हैं, लेकिन पता नहीं लास्ट मैच में इन्होंने क्यों इन्होंने अपने आप को नीचे कर दिया। अब देखना होगा इस मैच में क्या करते हैं। और ये गाइस बॉलिंग परफॉर्मेंस आप बलूचिस्तान का लास्ट मैच का देख सकते हैं, जिसमें दो विकेट मिला खुरम शहजाद को, तीन विकेट जुनेद खान को, तीन विकेट उमेद आसिफ को, कासिफ बाटी को कोई विकेट नहीं मिला लेकिन अच्छे ऑलराउंडर हैं, मुशिन को कोई विकेट नहीं मिला और हरीश सोहेल को एक विकेट मिला। अमाद भट्ट लास्ट मैच नहीं खेले थे जो कि एक बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं, वो खेलते हैं तो हम उनको ट्राई करेंगे गाइस, ठीक है। अब यहाँ पर ये बलूचिस्तान का जो यहाँ पर पांचों मैचेस हुए, पांचों मैचेस के आप सभी प्लेयर्स के इसमें स्टैट्स देख सकते हैं, ठीक है। पूरे सीरीज़ में जितने भी मैचेस खेले हैं एक प्लेयर ने, हर एक प्लेयर का आपको इसमें बलूचिस्तान के प्लेयर का स्टैट्स मिल जाएगा। ये बैटिंग का है और ये यहाँ पर बॉलिंग का है। अगर आप देखेंगे बैटिंग में तो इनके लिए जो सबसे ज़्यादा रन किए हैं वो किए हैं अब्दुल बांग्लाजाई ने, पाँच मैच में एक सौ अस्सी। उसके अलावा अगर आप देखेंगे गाइस तो किसी ने कुछ खास किया नहीं है। यहाँ पर हारिस सोहेल तीन मैच के तीन इनिंग में उनसठ रन किए हैं और किसी का मुझे परफॉर्मेंस कुछ खास लग नहीं रहा। इमाम बहुत ख़राब खेले हैं, प्लेयर में बहुत टैलेंट है लेकिन बहुत ख़राब खेले हैं। बॉलिंग में देखेंगे यासिर शाह लास्ट मैच नहीं खेले थे, वैसे तीन मैच में पाँच विकेटें हैं उनके नाम पर। अमाद भट्ट चार मैच में चार विकेट, साथ में ये बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, चार मैच में उनचास रन भी हैं, तो ये आते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। कासिफ भाटी भी अच्छे यहाँ पर बॉलिंग ऑलराउंडर हैं, पाँच मैच में पाँच विकेटें उनके नाम पर भी है, थोड़ी सी बैटिंग भी कर लेते हैं, पाँच मैच में छप्पन रन है।
देख सकते हैं। उमेद आसिफ पाँच मैच में छः विकेटें, जुनेद खान चार मैच में छः विकेटें, लेकिन जुनेद खान ने बॉलिंग बारह ग्यारह ओवर ही की है, मतलब हर मैच में वो तीन ओवर के लगभग डाल रहे हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये गाइस आपने बलूचिस्तान के प्लेयर का आप स्टैट्स देख लिया। अब चलिए गाइस मैं आपको यहाँ पर खैबर पख्तून के बारे में बता देता हूँ। तो ये गाइस खैबर पख्तून का लास्ट मैच का आप यहाँ पर बैटिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं। उनचास रन फ़खर जमान ने किए, एक रन किए मोहम्मद रिजवान ने, पैंतालीस फरहान ने, छब्बीस आदिल अमीन, इफ्तिकार अहमद नौ और मुसादिक अहमद सोलह।
तो ये गाइज लास्ट मैच का इनका बैटिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं और ये बॉलिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं जहाँ पर शाहीन अफरीदी को बहुत मार पड़ी, लेकिन बॉलर बहुत कमाल के आपको बताएं। इमरान खान बहुत अच्छे लेग स्पिनर, चार ओवर में इनको दो विकेटें मिली। अरशद इकबाल ने तीन ओवर में एक विकेट ली, इफ्तिकार अहमद ने दो ओवर डाला, आसिफ आफरीदी ने दो विकेटें निकाली, मोहम्मद वसीम को भी एक विकेट यहाँ पर मिला गाइस, ठीक है। ये आपने लास्ट मैच का यहाँ पर देख लिया खैबर पख्तून का परफॉर्मेंस। अब गाइज ये इनके पूरे सीरीज़ का आप सभी प्लेयर्स का सिंपली स्टैट्स देख लीजिए। ये बैटिंग का है और ये यहाँ पर बॉलिंग का है। अगर आप बैटिंग में देखेंगे इनके लिए सबसे अच्छा खेले हैं इनके कैप्टन मोहम्मद रिजवान, चार मैच में 136, उनसे भी बेटर खेले हैं साहिबजादा फरहान, चार मैच में एक ठीक है। मोहम्मद वसीम चार मैच की दो इनिंग में पैंतालीस, इफ्तिकार अहमद चार मैच की चार इनिंग में सतहत्तर, ठीक है। उसके अलावा बॉलिंग में देखेंगे तो पाँच विकेटें ली है आसिफ अफरीदी ने चार मैच में, वसीम ने चार मैच में पाँच विकेटें ली है, अरशद इकबाल ने चार मैच में चार विकेटें ली है, इमरान खान सबसे अच्छे रहे चार मैच में आठ विकेटें और शाहीन अफरीदी भी चार मैच में आठ विकेट, ठीक है। तो ये आपने गाइस देख लिया सारा कुछ, दोनों टीम्स के प्लेयर्स का सारा कुछ स्टैट्स, लास्ट मैच का परफॉर्मेंस, बैटिंग ऑर्डर के बारे में भी आपको पता चल गया होगा, साथ में कौन सा बॉलर कितने ओवर डालता है ये सब आपको पता चल गया होगा। अब चलिए गाइस हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। टीम डिस्कस करने से पहले गाइज़ ये मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर लेकर आया हूँ। गाइज़ टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं पर आपको फाइनल टीम अपडेट मिलेगी।
गाइज़ यहाँ पर ज्वाइन करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइनल टीम अपडेट इस मैच की भी आपको यहीं पर मिलेगी, साथ में आईपीएल मैचेस की भी मैं आपको grand league mini grand league की टीम प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस पर सिंपली क्लिक कर कर आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर गाइस फैंटेसी के अलावा मैं एक और कमाल की बैटिंग ऐप में भी खेलता हूँ, जहाँ पर ऑलरेडी मैं एक लाख से ऊपर जीत चुका हूँ मात्र सात दिनों में। उसका प्रूफ गाइस आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप मैंने वीडियो भी डाली है कि आपको कैसे 1WIN Betting Application में खेलकर हंड्रेड परसेंट विनिंग करनी है, तो आप वो वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। वो वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड है, ठीक है। तो आप जाकर चैनल पर ज़रूर चेकआउट करिएगा। 1WIN बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है, हमारे काफ़ी मेंबर्स भी बहुत कमाल की यहाँ पर बैट करके इजी विनिंग कर रहे हैं। आप मेरी विनिंग भी देख सकते हैं, मैं बहुत कमाल की विनिंग कर रहा हूँ। यहाँ पर हमारे काफ़ी मेंबर्स भी बहुत अच्छा कर रहे हैं गाइस, तो आप भी ज़रूर 1WIN Betting Application को ट्राई करिएगा। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
ध्यान रखिएगा साइन अप करते वक्त रेफर कोड के साथ ही रजिस्ट्रेशन करिएगा ताकि गाइस आपको बोनस भी मिल जाए और बाई चांस कोई प्रॉब्लम आती है इस एप्लीकेशन में तो मैं आपका सॉल्व गाइस कर दूंगा। ये देख सकते हैं हमारे मेंबर्स की विनिंग काफ़ी कमाल की विनिंग यहाँ पर लोग कर रहे हैं। फैंटेसी से गाइस ईजी है यहाँ पर खेलना और आपका मैक्सिमम प्रॉफिट भी होगा। तो ज़रूर गाइस 1WIN को ट्राई करिएगा, आपको लिंक के साथ रेफर कोड भी मिल जाएगा, Promo Code, उससे यूज़ करके ही आप साइन अप करिएगा। deposit का ध्यान रखिएगा, deposit आप फाइव हंड्रेड से थ्री हंड्रेड तक ही करिएगा, सॉरी थ्री हंड्रेड से लेकर फाइव हंड्रेड के बीच में ही आपको deposit करना है, उससे कम आपको नहीं करना है, थ्री हंड्रेड से फाइव हंड्रेड तक ही आपको करना है, ठीक है। deposit करके आप खेल सकते हैं, एकदम ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। मैंने विड्रॉल प्रूफ भी आपको दिखाया जो कि मुझे इंस्टेंट विड्रॉल यहाँ पर मिला था कुछ दिनों पहले पेटीएम में, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। आप वीडियो देख लीजिएगा, वहाँ पर मैंने डिटेल में इस एप्लीकेशन के बारे में बताया है, तो आप पूरा वीडियो को वो ज़रूर चेकआउट करिएगा, ठीक है। अब चलिए चलिए गाइज़ यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं इस मैच की। गाइज़ टीम कॉपी पेस्ट करने के लिए मैं हमेशा आपको नहीं बोलता हूँ, ठीक है, कभी भी नहीं बोलता हूँ, आप खुद की टीम भी कर सकते हैं। पिछले दो मैचेस मेरे बहुत ख़राब गए पाकिस्तान टी ट्वेंटी कप के, तो इसलिए मैं अगेन फिर से मैं आपको बोल रहा हूँ आप खुद से भी टीम कर सकते हैं, आपकी मर्जी रहेगी। अगर आप मेरी टीम के साथ भी जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, वरना आप खुद की भी टीम कर सकते हैं। गाइस से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो मोहम्मद रिजवान और बी खान यहाँ पर ऑप्शन है। यहाँ पर तो मस्ट पिक है मोहम्मद रिजवान हमारे लिए, बहुत कमाल के प्लेयर हैं। पिछले एक साल से मेरे हिसाब से पाकिस्तान के लिए जो सबसे अच्छे बैट्समैन आए हैं बाबर आजम के बाद वो यही है। टी ट्वेंटी में बहुत कमाल का खेलते हैं, ओपन करेंगे, बहुत कमाल के प्लेयर है, मस्ट पिक है, ठीक है। पिछले दो मैच में नहीं चले हैं, लेकिन उससे पिछले तीन मैचेस में काफ़ी अच्छा खेले थे, तो इनको तो हमें लेना ही है। बी खान को मैं उतना रिकमेंड नहीं करूँगा, पहले तो ऊपर भी आ रहे थे, लास्ट मैच में बैटिंग करने बहुत नीचे आए, तो इनको मैं रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूँगा। अब आते हैं बैट, बैटिंग सेक्शन में गाइस, बैटर पर आते हैं। यहाँ पर हारिस सोहेल, ये हमारे लिए नंबर वन चॉइस है। लास्ट मैच में दो ओवर की बॉलिंग भी की, एक विकेट भी इनको मिला, साथ में इन्होंने रन्स भी अच्छे खासे किए। पाकिस्तान के लिए भी खेल चुके हैं काफ़ी, ओडीआई मैचेस काफ़ी खेल चुके हैं, टी ट्वेंटी उतना नहीं खेले हैं, लेकिन अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स भी डाल सकते हैं, तो ये मस्ट पिक है, इनको लेना है। नेक्स्ट मैं फ़खर जमान को लूँगा, ये भी पाकिस्तान के लिए गाइस काफ़ी खेले हैं, आपको पता ही है फ़खर जमान के बारे में। इंडिया के खिलाफ सेमीफाइनल में बहुत कमाल की इन्होंने सेंचुरी मारी थी, बहुत अच्छे प्लेयर हैं, इनको भी मैं लूँगा। लास्ट मैच में पचास रन इन्होंने भी किया, ये ओपन करेंगे तो इनको भी मैं ट्राई करूँगा। नेक्स्ट मैं एस फरहान को ट्राई करूँगा गाइस, जो कि टीम के टॉप रन स्कोरर हैं, हर मैच में अभी तक बहुत अच्छा खेले हैं, वन डाउन आकर बैटिंग करते हैं और हर मैच में अभी तक अच्छा खेले हैं, तो इनको भी मैं गाइस यहाँ पर लूँगा। यहाँ पर गाइस ए बांग्लाजाई भी बहुत अच्छी ऑप्शन है, आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा खेले हैं, ठीक है, ये भी पूरे टूर्नामेंट में बहुत अच्छा खेले हैं, तो मैं इनको भी लूँगा, ओपन करेंगे ये भी, और ये भी बहुत अच्छा खेलें, ठीक है। तो ये चार मैं बैट्समैन को ले रहा हूँ। यहाँ पर सोहेल अख्तर हैं जो कि गाइस काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, पीएसएल में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, ऊपर आएंगे, ठीक है। और M Ahmed, A Shafiq guys last match में ओपन आए थे, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ग्रैंड लीग में आप सोहेल अख्तर पर ध्यान लीजिएगा। उसके अलावा गाइज यहाँ पर इमामुल हक भी हैं, ये लास्ट मैच ओपन नहीं आए थे, तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इनको स्मॉल लीग में ट्राई करें, फॉर्म भी अच्छा नहीं है, प्लेयर में कोई कमी नहीं है, अगर ओपन आ जाते हैं तो बहुत अच्छे रहेंगे, ठीक है। तो आप इनको भी ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा, ये भी ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए अच्छे चॉइस है। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर गाइज अगर आप देखेंगे तो मोहम्मद वसीम को हमें सबसे पहले लेना है, ठीक है। ये मुझे बहुत अच्छे प्लेयर लगते हैं, बहुत अच्छी फास्ट बॉलिंग कराते हैं, साथ में हिटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं, तो इनको मुझे लेना ही है। इनको गाइज यहाँ पर फ़हीम अशरफ के ऊपर T twenty world cup team में जगह मिली है, जो कि बहुत कमाल की बात है और इस टूर्नामेंट में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इनकी अगर आप बॉलिंग देखेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी, बहुत अच्छी बॉलिंग कराते हैं। इनको मैं लूँगा ही। नेक्स्ट मैं काशी भाटी को भी लूँगा। ये गाइज बैटिंग से भी अगर इनको मौका मिलता है तो अच्छी खासे रन कर सकते हैं, साथ में बॉलिंग से भी विकेटें निकाल सकते हैं, तो मैं इनको भी लूँगा। आप गाइज यहाँ पर अमाद भट्ट लास्ट मैच नहीं खेले थे, अगर खेलते हैं तो सबसे मेन ऑलराउंडर रहेंगे टीम के, ठीक है, और हमारे लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के भी ऑप्शन बनेंगे, लेकिन लास्ट मैच नहीं खेले थे तो हम अभी के लिए ट्राई नहीं करेंगे। यहाँ पर इफ्तिखार अहमद को ले सकते हैं, जो कि पाकिस्तान के लिए भी गाइज खेलते हैं रेगुलर, ठीक है, वनडे और टी ट्वेंटी, आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। ये ऑफ स्पिन भी डाल सकते हैं और साथ में बैटिंग भी करेंगे, आप इनको ले सकते हैं। और मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा नहीं। अभी के लिए हम आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, जहां पर शाहीन अफरीदी, ठीक है, ये नंबर वन चॉइस है और नंबर टू चॉइस है यहाँ पर इमरान खान। दोनों टीम के टॉप विकेट टेकर हैं। शाहीन अफरीदी बहुत कमाल के left arm fast medium bowler हैं गाइस। पाकिस्तान में अगर मैं बात करूँ अभी फास्ट बॉलर की, तो हसन अली के बाद यहाँ पर शाहीन अफरीदी ही मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, जो कि विकेट टेकर हैं रेगुलर, ठीक है, तो इनको ये मस्ट चॉइस है। उसके अलावा इमरान खान बहुत अच्छी बहुत अच्छे लेग स्पिनर हैं, बहुत अंडररेटेड है, पाकिस्तान के उतना खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन प्लेयर बहुत कमाल के हैं, विकेट लेते हैं, तो मैं इनको भी ट्राई करूंगा। यहाँ पर यासिर शाह आते हैं, अच्छे लेग स्पिनर हैं, आप इनको भी जरूर ट्राई कर सकते हैं, लास्ट मैच नहीं खेले थे। जुनैद खान है, उमेद आसिफ है, उमेद आसिफ को गाइज मैं लूँगा, इनका थोड़ा बैटिंग से भी एडवांटेज है, ये हिटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं और बॉलिंग तो अच्छी करते ही हैं, लास्ट मैच में भी दो से तीन विकेट लेकर गए थे, तो मैं उनको भी लूँगा। आप गाइज यहाँ पर खुर्रम शहजाद को ले सकते हैं, आसिफ अफरीदी है या फिर जुनैद खान है, ये तीन में से गाइज आपको किसी एक को लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा आपको डिसाइड करना होगा कि आपको किस बॉलर को लेना है गाइज, ठीक है। मैं अभी तक थोड़ा सा कन्फ्यूजन है गाइज कि अभी के लिए मैं किसे लूँ, ठीक है, थोड़ा सा कन्फ्यूजन यहाँ पर हो रहा है। मैं अभी के लिए गाइज क्या कर रहा हूँ, मैं अभी के लिए यहाँ पर जस्ट यहाँ पर जुनैद खान को लेकर चल रहा हूँ, ठीक है। आप यहाँ पर जुनैद खान की जगह पर चाहे तो यहाँ पर किसे ले सकते हैं। जुनैद खान गाइस बहुत अच्छे बॉलर हैं, ठीक है, आप इनका ध्यान रखिएगा। ये गाइस जुनैद खान जो है ये पाकिस्तान के लिए भी खेल चुके हैं, ठीक है। जुनैद खान शायद ये वही जुनैद खान है या फिर कोई दूसरे भी हो सकते हैं, मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन गाइस अच्छे प्लेयर हैं जुनैद खान, अच्छे बॉलर हैं, इस टूर्नामेंट में इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा आया है, तो मैं इनको ले रहा हूँ। आप इनके जगह पर चाहें तो गाइज यहाँ पर आसिफ अफरीदी भी ले सकते हैं, वो भी अच्छे चॉइस है, ठीक है। उसके अलावा ऑलराउंडर में इफ्तिखार अहमद को भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये गाइस बनता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू, इसमें आप चेंजेस कर सकते हैं। इफ्तिखार अहमद को आप नो डाउट ले सकते हैं ऑलराउंडर्स में, यहाँ पर जुनैद खान की जगह पर। उसके अलावा गाइज आप यहाँ पर बॉलिंग में भी चेंजेस कर सकते हैं। अब गाइज यहाँ पर अगर मैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर मैं ऑप्शन की बात करूँ तो यहाँ पर मोहम्मद रिजवान, हारिस सोहेल और यहाँ पर गाइज मोहम्मद वासिम और साथ में शाहीन अफरीदी, ये चार प्लेयर्स मैं आपको रिकमेंड करूँगा। आप इन चार में से करने की ट्राई करिए। वैसे तो फ़खर जमान भी अच्छे हैं, फरहान भी बहुत अच्छा खेले हैं, लेकिन मेरा ज़्यादा फोकस स्मॉल लीग के लिए आपके लिए रिजवान, सोहेल, वसीम और अफरीदी, ये चार पर रहेगा। आप इन चार में से अपने स्मॉल लीग का कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। अभी के लिए मेरी कैप्टनसी गाइस रिजवान को जाएगी और वाइस कैप्टनसी जाएगी हारिस सोहेल को। आप यहाँ पर मोहम्मद वसीम को भी कर सकते हैं एज वेल एज शाहीन अफरीदी को भी कर सकते हैं, ठीक है गाइस। अब गाइस आपको ग्रैंड लीग में क्या करना है, ग्रैंड लीग की आपके लिए क्या टिप्स है। ग्रैंड लीग में नंबर वन टिप्स आपके लिए ये है कि आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन रिजवान को ना करें, as a normal player try करें। उसके अलावा गाइस ग्रैंड लीग में जो कैप्टन वाइस कैप्टन करे जिस प्लेयर को, उनका नाम है हारिस सोहेल, ठीक है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इमरान खान और यहाँ पर गाइज एस फरहान, ये तीन प्लेयर जो है, इन तीनों प्लेयर को आपको ग्रैंड लीग में सीवीसी ट्राई करना है। बहुत कम लोग ट्राई करेंगे और तीनों में बहुत टैलेंट है, ठीक है। ये तीन जो मैं प्लेयर बता रहा हूँ, फरहान बहुत अच्छा खेले हैं, उसके अलावा इमरान खान ने बहुत अच्छी बॉलिंग की है और काशिफ भाटी भी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है। तो ये तीनों को आपको ग्रैंड लीग में सीवीसी जरूर ट्राई करना है, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। और क्या करना है आपको, रिजवान को नॉर्मल प्लेयर ट्राई करना है, ठीक है। ये सब कुछ कर सकते हैं और एक दो चेंजेस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। आपको जिस टीम के फेवर में जाना आप उस टीम के फेवर में जा सकते हैं। यहाँ पर आपने देखा KHP की टीम थोड़ी ज़्यादा मुझे स्ट्रॉन्ग लग रही है, तो आप चाहें तो गाइज यहाँ पर जुनैद खान की जगह पर KHP का एक बॉलर आसिफ अफरीदी को भी ले सकते हैं, या फिर यहाँ पर, ठीक है, इनको भी ले सकते हैं। फिर आपकी कुछ इस प्रकार की टीम बन जाएगी। इसमें आप वाइस कैप्टनसी चाहे तो यहाँ पर शाहीन अफरीदी को दे दीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा वसीम है, ये सब अच्छे ऑप्शन आप इनको भी दे सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार की गाइस आप कुछ ग्रैंड लीग की अपनी टीम्स बना सकते हैं इस मैच में, ठीक है। तो आशा करूँगा गाइस मैं आपको यहाँ पर समझाने में कामयाब हुआ हूँ कि आपको इस मैच में गाइस क्या करना है। ये अभी के लिए स्मॉल लीग की टीम है, इसमें डेफिनेटली चेंजेस होने वाली है, जो आपको फाइनल टीम अपडेट मिलेगी और जैसा कि मैंने आपको बताया वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी, तो वहाँ पर गाइस आप ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर गाइस सिंपली ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा guys 1WIN betting application को भी ट्राई करना ना भूलें, बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है। आप डेली ईजिली उस एप्लीकेशन से 1000 से 2000 की अर्निंग कर सकते हैं गाइस, ठीक है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा 1WIN बैटिंग एप्लीकेशन को और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको वो एप्लीकेशन कैसी लगी, ठीक है। तो ज़रूर उस बात का ध्यान रखिएगा। तो बस गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी ऑन कर सकते हैं ताकि आप आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइस वीडियो में।